आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
बारिश के मौसम के चलते एक बार फिर से ताजनगरी में संचारी रोग का खतरा बढ़ गया है, जिसको लेकर जरूरत है कि लोगों को जागरूक किया जाए। अगर समय रहते मामले को गंभीरता से नहीं लिया गया तो आने वाले समय में डेंगू और मलेरिया के मरीजों की संख्या बढ़ सकती है।
ताजनगरी में बदलते मौसम और बारिश के साथ ही मलेरिया और डेंगू जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ गया है। वरिष्ठ चिकित्सकों का मानना है कि डेंगू का एडिस इजिप्टी और मलेरिया का एनाफिलिस मच्छर कूलर की टंकी और आसपास जलभराव में पनपता है। बारिश होने से शहर व ग्रामीण क्षेत्रों में कई जगहों पर जलभराव हो रहा है, जिससे आने वाले समय में ठंड के साथ सर दर्द जैसे लक्षण वाले मरीजों की संख्या बढ़ सकती है, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग द्वारा जुलाई माह की शुरुआत से ही संचारी रोग नियंत्रण अभियान चलाया जा रहा है। साथ ही इस अभियान के साथ साथ दस्तक अभियान की भी शुरुआत की गई है। इसके साथ ही निगरानी दल द्वारा भी शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में मरीजों पर नजर रखी जा रही है। लोगों को प्रचार प्रसार के माध्यम से जागरूक करने का कार्य स्वास्थ्य विभाग द्वारा किया जा रहा है, जिसमें लोगों को मच्छरों के प्रकोप से बचने के लिए सभी उपाय जैसे कि पूरे कपड़े पहनना, घर के आसपास पानी इकट्ठा न होने देना, मच्छरदानी के प्रयोग करने की सलाह दी जा रही है। हालांकि 2020 और 2021 में डेंगू और मलेरिया का प्रकोप कम ही देखने को मिला, जिसका मुख्य कारण कोविड 19 के दौरान साफ सफाई का रखा हुआ ध्यान भी बताया जा रहा है। सी न्यूज के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।